लंबे अरसे के बाद आखिरकार Ayodhya में रामलला विराजमान हो गए हैं। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में अपने भाषण की शुरुआत उन्होंने सियावर रामचंद्र की जय के जयकारे के साथ की। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि सियावर रामचंद्र की जय, आप सबको प्रणाम, सबको राम राम। आज हमारे राम आ गए हैं। उन्होंने कहा, सदियों की प्रतीक्षा के बाद हमारे राम आए हैं। सदियों का अभूतपूर्व धैर्य, अनगणित बलिदान, त्याग और तपस्या के बाद प्रभु राम आए हैं। इस शुभ घड़ी की आप सभी को, समस्त देशवासियों को बधाई। मैं गर्भगृह में ईश्वरीय चेतना का साक्षी बनकर आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ। उन्होंने कहा, कितना कुछ कहने को है, लेकिन कंठ अवरुद्ध है, शरीर स्पंदित है, चित्त अभी भी उस पल में लीन है। हमारे रामलला अब टेंट में नहीं रहेंगे, हमारे रामलला अब दिव्य मंदिर में रहेंगे। मेरा पक्का विश्वास है, अपार श्रद्धा है, जो घटित हुआ है इसकी अनुभूति देश और विश्व के कोने-कोने में राम भक्तों को हो रही होगी। यह क्षण अलौकिक है, यह पल पवित्रतम है, यह माहौल, वातावरण, यह घड़ी प्रभु Shriram का हम सब पर आशीर्वाद है। राम आग नहीं है, ऊर्जा है। वह विवाद नहीं, समाधान है, वर्तमान नहीं, अनंत काल है। वह भारत के आधार भी हैं और विचार भी हैं। राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में पीएम Modi, संघ प्रमुख मोहन भागवत समेत दुनिया भर से बड़ी संख्या में लोग पहुंचे। इस दौरान Ayodhya की सड़कें जय Shriram के नारे से गूंजती रहीं। कार्यक्रम के दौरान आसमान से पुष्पों की वर्षा भी की गई। हेलीकॉप्टर से मंदिर परिसर में वहां पहुंचे लोगों के ऊपर पुष्प वर्षा की गई। प्रधानमंत्री Modi जी ने कहा, मैं प्रभु राम से क्षमा भी मांगना चाहता हूं। हमारे त्याग और पुरुषार्थ में कुछ तो कमी रह गई जो हम इतनी सदियों तक यह काम नहीं कर पाए। आज वह कमी पूरी हो गई। मुझे विश्वास है कि प्रभु मुझे अवश्य माफ करेंगे। वो बोले, जहां राम का काम होता है वहां हनुमान भी होते हैं। यही वजह है कि मैं हनुमान गढ़ी को भी प्रणाम करता हूं। मैं उनके अलावा देवताओं और अयोध्यापुरी और सरयू को भी प्रणाम करता हूं। मैं इस वक्त दैवीय अनुभव कर रहा हूं, जिनके महान आशीर्वाद से यह काम पूरा हुआ है। Ayodhya ही नहीं, पूरा देश राममय हो गया है। चारों तरफ राम राम सीताराम की आवाजें सुनाई दे रही हैं। सदियों से मंदिर बनने में आ रही अड़चने, एक के बाद एक रुकावटें, कोर्ट के ऑर्डर, बाबरी मस्जिद तोड़फोड़, संतों को आग लगाना और उसके बाद एकदम राम मंदिर बन जाना। क्या लगता है आपको, क्या ये कोई चमत्कार है? राम मंदिर बनने का जिम्मेदार आप किसे ठहराते हैं? आपको क्या लगता है किसकी वजह से ये राम मंदिर बना है? कमेंट में जरूर लिखिएगा। जय Shriram.